गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने फर्स्ट चैप्टर अगर ये पल जाते यहीं ठहर के शब्दार्थ हो गए थे हमारे, ठीक है ना? और हमने मौखिक प्रश्न भी कर लिए थे और हमने ये एक्सरसाइज भी कर ली थी। प्यारे बच्चों, यहाँ तक कर ली थी ना हमने। आज हम करेंगे क्वेश्चन आंसर यानी प्रश्न उत्तर। सेकंड क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए, यानी जो हमारे ये प्रश्न दिए हुए हैं इनके हमने उत्तर राइट करने हैं, ठीक है ना बच्चों। जैसे कि हमारे प्रश्न उत्तर राइट करते हैं ना बच्चों, सबसे पहले आपने रो लगानी है, ठीक है ना। बाद में आपने ऊपर डालोगे पार्ट वन। हिंदी में बच्चों कोई लेसन नहीं डालेगा, हिंदी में हमेशा आप पाठ ही डालोगे। पार्ट वन, अगर ये पल जाते यहीं ठहर, यानी नीचे जो आपका लेसन है, जो आपकी कविता है, उसका नेम राइट करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा बच्चों, यानी फर्स्ट प्रश्न प्रश्न है हमारा, बगिया में कवि को किसका डर लगता था? यानी जो ये है बच्चों हमारा प्रश्नवाचक चिन्ह है, ये आपने यानी प्रश्न पूछा गया ना तो प्रश्नवाचक चिन्ह आपने लगाना है। बगिया में कवि को किसका डर लगता था? तो उत्तर क्या आएगा बच्चों, बगिया में कवि को लक्कड़ सुंगवा का डर लगता था। किया था ना बच्चों पोइम के अंदर रीड, कविता के अंदर रीड किया था ना हमने। बगिया में कवि को लक्कड़ सुंगवा का डर लगता था। प्रश्न नंबर टू, बारिश के मौसम में कवि को क्या-क्या करना अच्छा लगता था? बारिश के मौसम में कवि को क्या-क्या करना अच्छा लगता था? तो उत्तर क्या आएगा बच्चों, कवि को नहाना, उछलना और फिसलना अच्छा लगता था। क्या उत्तर आएगा बच्चों, क्या क्या पसंद था कवि को? कवि को नहाना यानी बारिश के अंदर नहाना, उछलना और फिसलना अच्छा लगता था। प्रश्न नंबर थ्री है हमारा, कवि कविता में बचपन के किन क्षणों यानी पलों को ठहरने की को ठहरने को कह रहा है? यानी एक कवि कविता में अपनी जो कविता रीड की हमने में बचपन के किन क्षणों यानी पलों को ठहरने को कह रहा है। कवि कौन से पलों को ठहरने के लिए कह रहा बच्चों? उत्तर क्या आएगा हमारा, कविता में हुड़दंगी की तरह पतंग लूटना, बाग से आम चुराना जैसे पलों को ठहरने ठहरने के लिए कह रहा है। यानी जो बचपन के जो हमारे शरारती दिन थे ना बच्चों, जो हम बहुत ज़्यादा शरारत करते थे, तो उन दिनों को ठहरने के लिए कह रहा है। कविता में कवि हुड़दंगी की तरह पतंग लूटना, बाग से आम चुराना जैसे पलों को ठहरने के लिए कह रहा है। प्रश्न नंबर फोर है हमारा, कवि के बचपन की कौन कौन सी बातें आपको भी अच्छी लगी? यानी जो कविता के अंदर जो हमने लाइनें रीड की है, यानी कवि के बचपन की जो बातें थी ना, उनमें से आपको कौन कौन सी अच्छी लगी? तो प्रश्न नंबर फोर क्या था बच्चों हमारा, कवि के बचपन की कौन कौन सी बातें आपको भी अच्छी लगी? उत्तर क्या आएगा बच्चों इसका? कागज़ की नाव तैराना, दादी माँ से कहानियाँ सुनना, तितलियों के साथ उड़ना। कौन सी अच्छी लगी बच्चों? कागज़ की नाव तैराना, दादी माँ से कहानियाँ सुनना, तितलियों के साथ उड़ना। बच्चों ये फोर यानी चार को प्रश्न उत्तर दिए हुए हैं हमारे बच्चों, ये आपने अपनी फेयर नोटबुक में राइट भी करने हैं और लर्न भी करने हैं। बच्चों ये ध्यान रखना, आपने ये रो लगानी है। आगे प्रश्न नंबर थ्री है हमारा, मिलान कीजिए। यानी जो हमारे क ख घ घ दिए हुए हैं ना बच्चों, ये हमने यहाँ से मिलान करने हैं। क्या करने बच्चों? मिलान। जैसे कि हमारा फर्स्ट दिया हुआ है ताल तलैया में कागज़, यानी क्या आएगा? नैया का तैराना। ताल तलैया में कागज़ की नैया का तैराना। ख हमारा जानबूझकर भीग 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 भीग, कहाँ पे मिलाना आएगा बच्चों? बारिश में खूब नहाना। कुत्ते बिल्ली बछड़ों के बछड़ों को ललकार कर खूब दौड़ाना, ठीक है ना। आगे हमारा इधर उछलना उधर फिसलना, क्या आएगा बच्चों? बस्ता ले गिर जाना। आगे दी हुई बच्चों हमारी भाषा ज्ञान। फर्स्ट दिया हुआ हमारा शब्द के एक से अधिक अर्थ हो तो वे शब्द अनेकार्थिक होते हैं। यानी एक शब्द के एक से अधिक अर्थ हो तो कौन से शब्द होते हैं बच्चों? अनेकार्थिक होते हैं। जैसे कि हमारा दिया हुआ है बरसाती, यानी इस बरसाती शब्द से हमारे दो सेंटेंस यानी वाक्य बनेंगे।
बरसाती क्या होता है बच्चों? बारिश से बचने के लिए पहनी जा, पहनी जाने वाली। और बरसाती यानी जो बारिश से संबंधित होती है बच्चों, जो बारिश होती है हमारी, ठीक है ना, वो। आगे हमारा, अब आप इनके दो दो अर्थ लिखकर उनसे वाक्य बनाइए, यानी वाक्य बनाने बच्चों, जैसे फर्स्ट दिया हुआ हमारा मगर, मगर के दो शब्द होते हैं, परंतु भी और मगर मच्छ भी। जैसे फर्स्ट दिया हुआ हमारा परंतु, रम, क्या वाक्य बनाएंगे बच्चों इसका? रमन ईमानदार है मगर वह गरीब है। मगर आ गया ना बच्चों, यानी परंतु वह गरीब है। हम यहाँ पर मगर भी राइट कर सकते हैं। आगे सेकंड हमारा मगरमच्छ, मगर पानी में रहता है, यानी मगरमच्छ पानी में रहता है। तो क्या राइट करेंगे बच्चों हम? मगर मगरमच्छ भी होता है, मगर पानी में रहता है। ख हमारा पर, यानी पर के हमने दो शब्द बनाने हैं। पर ऊपर भी होता है और पंख भी होते हैं, ठीक है ना। जैसे पंख लगना तितलियों के संग, आपने जो लेसन के अंदर रीड किया था, पंख लगना। जैसे ऊपर दिया हुआ हमारा मेज पर पुस्तक रखी है, जैसे हम इस वाक्य को ऐसे ही बोल सकते हैं, मेज के ऊपर पुस्तक रखी है, लेकिन हमने यह शब्द यूज करना है ऊपर, यानी इसका अर्थ ऊपर और पंख, मेज पर पुस्तक रखी है। पंख, मोर के पर बहुत सुंदर होते हैं। हम ऐसे भी राइट कर सकते हैं बच्चों, मोर के पंख बहुत सुंदर होते हैं। तो क्या यूज करना हमने? पर, मोर के पर बहुत सुंदर होते हैं। ग हमारा आम, साधारण, एक तो आम साधारण व्यक्ति होता है बच्चों, ठीक है ना, और एक आम यानी जो हमारा फल होता है। साधारण में करेंगे हम, वह एक आम आदमी है, यानी साधारण व्यक्ति है, वह एक आम आदमी है। एक फल क्या होता है? आम रसीला है, ठीक है ना, रसीला यानी रस से भरा हुआ, आम रसीला है। आओ तुकबंदी करें, यानी जैसे ठह और हर दिया बना बच्चों, ऐसे हमने जैसे ठहर राइट किया हुआ है, ऐसे हमने हर से शब्द बनाने हैं। जैसे ल है र लहर, पर प है र पहर, ज ज है र जहर, नहर न है र नहर।
आगे थ्री दिया हुआ हमारा, नीचे दी गई पंक्तियों में जो शब्द पर्यायवाची नहीं है उन पर सर्कल यानी गोल लगाइए। पर्यायवाची शब्द बच्चों किए हुए ना सभी हमने, जैसे मेघ, मेघ का क्या बच्चों? बादल। क्या नहीं है बच्चों इनमें पर्यायवाची शब्द? जल धी। नदी, तीटन, झरना, सरिता, तो क्या नहीं है बच्चों? झरना। नाव, नैया, नौका, जलाशय, तो क्या पर्यायवाची शब्द नहीं है बच्चों? जलाशय। दूध, दुगन, अक्षीर, क्षीर, नीर, तो दूध का क्या पर्यायवाची शब्द नहीं है बच्चों? नीर। आगे फोर्थ हमारा वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनकर लिखिए, यानी जो शब्द दिए हुए हमारे इनका हमने एक शब्द राइट करना है। जो जीता न जा सके अजय, ठीक है ना। जो मीठा बोलता हो मृदुभाषी, जिसमें रस न हो नीरस, जिसे पाना कठिन हो दुर्बल, जो बात कही न गई हो अनकही, यानी जिस बात को कहा न गया वो क्या होती बच्चों हमारी अनकही। तो बच्चों आज हमने हमारा फर्स्ट फर्स्ट कविता हमने हमारी रीड कर ली है। आज हमने हमारा फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर लिया। Thank you.